अव्यय। क्रिया विशेषण।
जिसके रूप में लिंग, वचन, पुरुष, कारक इत्यादि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं। जैसे उधर, जब, वहाँ, कब, क्यों, वाह, आह, ठीक, अरे, और, तथा, एवं, लेकिन, प्रतिदिन, के लिए, किंतु, परंतु, बल्कि, इसलिए इत्यादि। अब निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। शीला और मीना बाजार गई थी। रोहन अपने पिताजी के साथ मंदिर गया। दीपक और गगन बाजार गए थे। काजल अपनी माँ के साथ स्कूल जाएगी। उपयुक्त वाक्यों में रंगीन शब्द और तथा के साथ के रूप में लिंग, वचन, कारक और काल के प्रभाव से कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। अतः ये अव्यय अविकारी शब्द है। वे शब्द जिनमें लिंग, वचन, कारक, काल आदि के कारण परिवर्तन नहीं होता, वे अव्यय कहलाते हैं। अव्यय के भेद। अव्यय के पांच भेद हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक, निपात। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। निम्न वाक्य देखिए। घोड़ा तेज दौड़ रहा है। वैभवी धीरे बोलती है। मैं कल आगरा जाऊंगा। उपयुक्त वाक्यों में तेज, धीरे, कल शब्दों से क्रिया की विशेषता प्रकट हो रही है। अतः ये क्रिया विशेषण हैं। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रिया विशेषण के भेद। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। स्थानवाचक, रीतिवाचक, कालवाचक, परिमाणवाचक। स्थानवाचक क्रिया विशेषण। जिन क्रिया विशेषणों से क्रिया के होने के स्थान का बोध हो, उन्हें स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे माँ भीतर गई, गौरव यहाँ बैठा है, इधर उधर खोजो। इन वाक्यों में भीतर, यहाँ तथा इधर उधर शब्द क्रिया का स्थान बता रहे हैं। अतः ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण हैं। कुछ स्थानवाचक क्रिया विशेषण यहाँ, कहाँ, जहाँ, भीतर, बाहर, इधर, उधर, किधर, जिधर, सामने, बाएं, ऊपर, आसपास, निकट, दूर, पीछे, मध्य आदि। रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति या ढंग का बोध हो, उन्हें रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे दादी जी धीरे धीरे चलती हैं। बच्चा अचानक रो पड़ा। बालक ध्यानपूर्वक हाथी को देख रहा है। इन वाक्यों में धीरे धीरे, अचानक तथा ध्यानपूर्वक शब्द क्रिया के संपन्न होने की रीति बता रहे हैं। अतः ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण हैं। कुछ रीतिवाचक क्रिया विशेषण बिल्कुल, एकाएक, सरपट, चुपचाप, कभी नहीं, झटपट, धीरे धीरे, तेज, अचानक, अकस्मात, प्रेम पूर्वक, शीघ्रता से, यथाशक्ति, भली भांति, शायद आदि। कालवाचक क्रिया विशेषण जिन शब्दों से क्रिया के होने या करने के समय का बोध हो, उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे, हम कल सर्कस जाएँगे, सदा सच बोलना चाहिए, गिलहरियाँ दिन भर खेलती रहीं। इन वाक्यों में कल, सदा तथा दिन भर शब्द क्रिया के होने या करने के समय का बोध हो रहा है। अतः ये कालवाचक क्रिया विशेषण हैं। कुछ कालवाचक क्रिया विशेषण अब, जब, तभी, कई बार, तुरंत, तत्काल, आज, कल, परसों, अभी, हमेशा, कभी-कभी, दिन भर, नित्य, सदैव, रोज आदि। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण जिन शब्दों से क्रिया द्वारा होने वाले कार्य की मात्रा या माप तोल का बोध हो, उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे, अथर्व अधिक बोलता है, राजेश बहुत परिश्रम करता है। इन वाक्यों में अधिक तथा बहुत शब्द क्रिया की मात्रा या परिमाण का बोध करा रहे हैं। अतः ये परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हैं। कुछ परिमाणवाचक क्रिया विशेषण तनिक, जरा, इतना, उतना, जितना, बहुत, अत्यधिक, अत्यंत, पर्याप्त, बूंद बूंद, केवल, लगभग, कुछ, अति आदि। परिमाणवाचक विशेषण तथा परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में अंतर। अनेक शब्दों का प्रयोग परिमाणवाचक विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण दोनों के ही रूप में किया जाता है। जैसे कम, थोड़ा, अधिक, काफी, बहुत, पर्याप्त आदि। जब ये शब्द किसी वस्तु के नापतोल का बोध कराते हैं तो परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं, परंतु जब ये क्रिया की विशेषता बताते हैं तो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। नीचे दिए गए कुछ उदाहरण देखिए। परिमाणवाचक विशेषण, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। तुम कम खाना खाते हो, तुम कम खाओ। गगन के पास बहुत धन है, गगन ने बहुत खा लिया। मेरे पास पर्याप्त पुस्तकें हैं, आज अमित ने पर्याप्त पढ़ाई की है। विशेषण और क्रिया विशेषण में अंतर। विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द। क्रिया विशेषण क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द कभी-कभी एक ही शब्द विशेषण और क्रिया विशेषण दोनों के लिए होता है। जैसे विशेषण, क्रिया विशेषण। उसकी चाल बड़ी तेज है, वह तेज चलता है। उसने सुंदर चित्र बनाया, उसने सुंदर लिखा।
अमोल के पास बहुत किताबें हैं। अमय बहुत खाता है। हमने सीखा क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रियाविशेषण कहलाते हैं। क्रियाविशेषण के चार भेद हैं: कालवाचक, रीतिवाचक, स्थानवाचक व परिमाणवाचक।